हाय गाइस, मेरा नाम है kalpesh garg और सबसे पहले तो 4 लाख सब्सक्राइबर मेरे जो पूरे हो चुके हैं, तो मेरी जो 4 लाख सब्सक्राइबर की फैमिली हो गई है, आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद। दोस्तों कल रात को ही लगभग साढ़े दस ग्यारह बजे 4 लाख सब्सक्राइबर इस चैनल पर पूरे हुए हैं और ये जो सफ़र है 3 से 4 लाख का, उसको पूरे करने में लगभग 3 महीने मेरे लगे हैं। पर दोस्तों ये सारा का सारा क्रेडिट जाता है आप लोगों के विश्वास को और आप लोगों के प्यार को। और दोस्तों कल ही मैंने शाम को कम्युनिटी टैब में एक कमेंट किया था कि जो मुझे सबसे पहले 4 लाख सब्सक्राइबर होने की इन्फॉर्मेशन देगा, अगले वीडियो में उसका नाम मैं लूँगा। तो रोहित भगत जी जो हैं, उन्होंने मुझे सबसे पहले कमेंट करके बताया कि आपके 4 लाख सब्सक्राइबर हो गए हैं। तो रोहित भगत जी, आपका बहुत बहुत धन्यवाद कि आपने कमेंट किया और आशा करता हूँ कि भविष्य में भी आप इसी तरह हमारे साथ बने रहेंगे। 4 लाख की इतनी बड़ी फैमिली हो गई है, मुझे बहुत खुशी होती है आप लोगों से बात करके, आप लोगों के रिस्पॉन्सेज पा करके और आप लोगों की मदद करके। दोस्तों मैं हमेशा इसी तरह से आपकी मदद करता रहूँगा। तो डेली रूटीन लाइफ में जो जो हमारे चीज़ें काम की होती है उन सबके वीडियो के ट्यूटोरियल मैंने बना दिए हैं, लेकिन फिर भी अगर कहीं आपको लगता है कि कुछ चीज़ें और बनाने जैसी हैं तो आप कमेंट करके बताइएगा, तो वो चीज़ें भी मैं बनाने का प्रयास करूँगा। और दूसरा दोस्तों, आज 4 लाख सब्सक्राइबर तक का जो मेरा सफ़र है वो पूरा हुआ है और इसके पीछे बहुत सारी चीज़ें हैं, कुछ चीज़ें मैं आप लोगों से शेयर करना चाहूँगा। दोस्तों यहाँ पर आपकी जानकारी के लिए मैं एक बात बता दूँ कि मैं किसी अमीर घर से ताल्लुक़ नहीं रखता था। मेरे पापा जब मैं bachpan में बहुत छोटा था तभी उनकी डेथ हो गई थी और मेरी मम्मी उस समय 260 रुपये कमाती थी और खाने वाले घर में 4 जने थे, एक बहन, 2 भाई और मम्मी, 4 जने 260 रुपये में हमारे जीवन का गुजारा कैसे हुआ वो तो सिर्फ ऊपर वाला जानता है, किस तरह से हमने दिन निकाले हैं। लेकिन दोस्तों जो bachpan था वो बहुत ही संघर्षमय था। इसलिए मैं आपको बार-बार कहता हूँ कि अगर आपके जीवन में भी दुख है, अगर संघर्ष है, अगर struggle है, तो आप बहुत ही लकी हैं दोस्तों, क्योंकि अगर आप इन हालात से गुजर रहे हैं तो आपके अंदर क्या है आपको पता है, आपके अंदर एक डिटर्मिनेशन होगा, दृढ़ निश्चय होगा। और ये दृढ़ निश्चय नॉर्मल लोगों के पास नहीं होता, ये उन्हीं लोगों के पास होता है जिन्होंने दर दर की ठोकरें खाई हैं, जिन्होंने विपरीत हालात देखे हैं, जो ऐसे दुखद दौर से गुजरे हैं, वो ही लोग अंदर से मजबूत होते हैं और वो किसी भी परिस्थिति से सामना करने की ताकत रखते हैं। और दोस्तों ये जो ताकत है ना, वो साधारण लोगों में नहीं होती। मैं उन लोगों को बहुत ही अनलकी मानता हूँ जिनके माँ बाप बहुत अमीर होते हैं और जिनको दुनिया में सारी खुशियाँ मिल जाती है।
क्योंकि फिर उन्हें कुछ करने की ज़रूरत नहीं होती, न तो वो कोई सपने देखते हैं, न कोई ढंग से पढ़ाई करते हैं और ना ही आगे उनको कुछ करने की दिमाग में कोई प्लानिंग होती है। हम लोग जो होते हैं, जो संघर्ष करते हैं, जो garibi से आगे आते हैं, उनके दिमाग में हर चीज़ की वैल्यू होती है। हमें आगे आना होता है, हमारे सपने होते हैं, हमारा डिटर्मिनेशन होता है। तो दोस्तों यकीनन कहीं ना कहीं ये जो चीज़ें हैं वो हमें बाकी लोगों से अलग बनाती हैं और जब हम बड़े हो जाते हैं तो हम कुछ अलग कर पाते हैं। दोस्तों ये चीज़ें बताने का उद्देश्य सिर्फ ये है कि अगर मेरे सब्सक्राइबर में से कोई ऐसा है जो मेरी तरह के बैकग्राउंड का है, जिसका bachpan garibi में गुजरा है और आज भी struggle कर रहा है, तो मेरा वीडियो देखकर आप यकीन कर लेना कि आपके अंदर बहुत ही ज़्यादा पावर पावर है, आपके अंदर बहुत ही ज़्यादा कैपेसिटी है, आपके अंदर जो डिटर्मिनेशन है वो किसी के अंदर नहीं है। आप औरों से बहुत ही अलग हो और भगवान ने आपको ब्लेस्ड किया है, ब्लेस किया है garibi से, ब्लेस किया है संघर्षों के उस अनुभव से, और वो जो अनुभव है वो आपकी ज़िंदगी में बहुत ही उपयोगी साबित होने वाले हैं और आप अपनी लाइफ में कुछ ऐसा कर पाओगे जो कोई नहीं कर पाएगा। मेरे साथ भी यही हो रहा है, बहुत ही संघर्ष था दोस्तों। जब मैं bachpan में छोटा था तो हमारे गांव में जो स्कूल था वहाँ पर लोग 15 अगस्त को नए कपड़े पहन के जाते थे, लेकिन मैं उस समय स्कूल नहीं जाता था, छोटा था। उस समय सारे बच्चे नए कपड़े पहन के जाते थे, मेरे पास नए कपड़े नहीं होते थे। मेरा छोटा मन बहुत ही विचलित होता था, बहुत ही दुखित होता था उस चीज़ को देखकर कि सारे बच्चों के पास नए कपड़े हैं, मेरे पास क्यों नहीं है। तो दोस्तों bachpan में हमेशा मैं अपने आप को कोसा करता था, दुनिया भर के बच्चों को देखता था, सारे खुश होते थे, माँ बाप के साथ घूमते थे, नए नए कपड़े पहनते थे, अच्छे अच्छे त्यौहार मनाते थे। तो bachpan में इतना मन ये द्रवित होता था, मैं अपने आप को कोसता था कि मेरे साथ भगवान ने ऐसा क्यों किया। मैं बहुत ही अंदर से भगवान को और खुद को कोसता रहता था। एक समय तो ऐसा भी आया था जब मैंने मंदिर तक जाना छोड़ दिया था, बहुत ही मैं भगवान से नाराज़ रहता था। पर दोस्तों फिर कुछ अच्छी अच्छी चीज़ें पढ़ी, अच्छी अच्छी किताबें पढ़ी, फिर दोस्तों कुछ अच्छे अच्छे लोगों से मिला, youtube पर अच्छे अच्छे वीडियो देखे। दोस्तों कभी मैंने एक लाइन सुनी थी कि अगर आप गरीब पैदा होते हैं तो इसमें आपका गुनाह नहीं है, लेकिन अगर आप गरीब मर जाते हैं तो ये आपका गुनाह है। तो ये जो लाइन थी उसने मुझे अंदर से बहुत ज़्यादा प्रभावित किया और उस दिन से मैंने दृढ़ निश्चय कर लिया था कि मैं गरीब पैदा हो गया हूँ लेकिन मैं गरीब मरूंगा नहीं। दोस्तों आज आप मुझे बहुत ज़्यादा अमीर तो नहीं कह सकते, लेकिन आप मुझे गरीब भी नहीं कह सकते। हाँ, आज मैं इस कंडीशन पर अपने आप को पाता हूँ जहाँ पर मैं अपने परिवार का लालन पोषण आराम से कर पाऊँ। हाँ, मैं बहुत ज़्यादा अमीर नहीं बन गया, लेकिन मैं आज गरीब भी नहीं हूँ। तो वो garibi का जो दौर था उससे मैंने ओवरकम कर लिया है और बहुत ही जल्दी बहुत कुछ अच्छा करने का प्रयास करूंगा। दोस्तों आशा करता हूं कि मेरी ये छोटी सी लाइफ स्टोरी आपको पॉजिटिव एनर्जी देगी। अगर आपकी लाइफ में भी संघर्ष है, अगर आपकी लाइफ में भी struggle है, तो मेरा ये वीडियो देखकर आपके जीवन में एक उम्मीद की किरण जरूर आएगी। आशा करता हूं कि आपको वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया है तो इसे लाइक कर दीजिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिए। चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। आज तक के लिए इतना ही, अगले वीडियो में फिर मिलेंगे। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, जय भारतीय सेना।